चलो खाना खा लेंगे हम। चलो किसका घर है ये?
तू भी कर ले।
बस हो गया मेरा।
Hey everyone, welcome back to our new video, welcome back to our new vlog. तो उम्मीद है
आप सब ठीक होंगे।
तो गाइस हम लोग आज कहीं जाने वाले हैं। कहाँ जाने वाले हैं अर्श बताएगा। तो अर्श हम कहाँ जाने वाले?
कहाँ जाने वाले हैं हम बता। कहाँ जाने वाले हैं? डायनासोर पार्क।
कहाँ जाएंगे आज बेटा? सो गाइस आज हम जाने वाले हैं डायनासोर पार्क जो दिल्ली में खुला है न्यू। तो बहुत दिन से हम सोच रहे थे कि हम जाएंगे, लेकिन हमारा टाइम नहीं मिल पा रहा था। हम उसको प्लान बना नहीं पा रहे थे कि हम कब जाए, कैसे जाए, क्या करें।
ओए कर दो
तो कल फाइनली जो है मैंने और हैप्पी ने डिस्कस किया और आज संडे है तो हमने बोला कि चलो संडे के दिन हम प्लानिंग करते हैं और फिर हम चलते हैं।
गंदा। चलते हैं।
तो अब हम लोग जा रहे हैं और आप लोग इंजॉय करना और हम बनाएंगे वीडियोस, ठीक है।
वीडियो।
तो अर्श का भी बहुत
मम्मा एनिमल
हाँ एनिमल जाना है। तो वहां पे गाइस बहुत बड़ा बड़ा डायनासोर है, बहुत सारे हैं। कितने कितने होंगे फिर भी?
मैं जाएंगी डायनासोर
फोर्टी फिफ्टी ऐसा
हाँ फोर्टी या सिक्सटी सिक्सटी है।
पार्क।
और कल आज जाएंगे, हाँ अभी जाएंगे।
डायनासोर पार्क जाना है।
और सारे वेस्ट मटेरियल से बने हुए।
हाँ कुछ बताओ पार्क के बारे में,
मुझे पता नहीं अभी मैं ऐसे बता दूं जब जाके देखते हैं ना क्या है वहाँ।
है ना।
हाँ।
तो हम लोग जाके देखते हैं कि कैसा है। उसके बाद जो है अभी फिलहाल हम जा रहे हैं रेडी होने के लिए, लेकिन अभी हमने नाश्ता नहीं किया।
हम्म।
मम्मी हमारे लिए कुछ बना रही, बोल रही तुम लोगों को ले जाने से पहले कुछ अच्छा खिला दूं ताकि वहां अच्छे से तुम घूम सको। तो हम मम्मी को भी साथ लेके जाने वाले, कह रही थी नहीं जाएंगे, लेकिन हम उनको घर छोड़ के नहीं जाने वाले, तो हम उनको लेके जाएंगे। तो मम्मी क्या कर रहे हो? हेलो करो,
हाँ मैगी हेलो
welcome करो।
Welcome.
<laughs> क्या बना रहे हो?
मैगी बना रही।
बना दी मैगी?
हाँ बन गई, बन
ये देखो
दादी दादी
गई, अब डालूंगी प्लेट में।
मम्मी ने बनाया हमारे लिए मैगी। वाह,
दादी
हाँ बेटा, हाँ क्या बेटा बहुत बोल।
ये क्या बोल रहा दादी को?
मैगी खाना है।
हाँ मैगी लेके आती हूँ, चल सोफा में चल लेके
चलो मैगी दादी डाल रही, मम्मा दादी के साथ लेके आ रही। तो गाइस मम्मी बना रही मैगी। हम मैगी खाने के बाद कहाँ जाएंगे मम्मी?
Dinosaur park.
<laughs> जाना है ना मम्मी?
हाँ हाँ जाएंगे।
कब से इंतजार कर रहे हो?
डायनासोर पार्क।
पता नहीं एक महीना हो गया, एक महीना हो गया।
हैं? जाने के लिए मन कर रहा कितना?
हाँ बहुत।
हैप्पी लग गई, हैप्पी लग गई।
<laughs> हाँ ओहो मेरे बच्चों को चोट लग गई। बहुत जाने का मन है ना, हमने टीवी में देखा था ना मम्मी,
हाँ हाँ टीवी में देखा था पहली बार।
तब से जाने का मन कर रहा हमें।
हाँ तब से जाने का मन कर रहा।
चले फिर मैगी खाते जल्दी जल्दी, फिर रेडी होके निकलते हैं ना।
हाँ ठीक।
सो गाइस अभी पहले हम जा रहे हैं मैगी वगैरह खा लेते, नाश्ता कर लेते, उसके बाद हम निकलेंगे।
खाएंगे मैगी।
हाँ वहां पहुंचने के लिए बोलो हमें कितना टाइम लग जाएगा?
पाँच एक घंटा।
हाँ?
एक घंटा आधा घंटा रख ले चालीस मिनट।
हम चालीस मिनट।
मेट्रो तक जहाँ से जाने में टाइम लगेगा वहाँ से आधा घंटा।
तो हमें यहाँ से कहाँ जाना है पहले?
शिव विहार।
हम यहाँ से जाएंगे शिव विहार मेट्रो स्टेशन और वहां से
वहाँ से सराय काले खान निज़ामुद्दीन।
कैमरे में हाँ,
निज़ामुद्दीन सराय काले खान निज़ामुद्दीन।
अच्छा वहां जाएंगे, फिर वहां से
वहाँ से तो पैदल ही है।
पास में ही है।
हाँ।
ओके, तो हम जाने वाले शिव विहार, उसके बाद क्या कालिका हराई कालिका जाएंगे।
सराय काले खान।
तो गाइस बाय मेट्रो जाने वाले, क्योंकि अगर हम बाय रोड जाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा, ट्रैफिक भी इस टाइम बहुत ज्यादा हो गई है ना,
बहुत संडे है ना।
मम्मी।
संडे है। हाँ बेटा, तो इसलिए हम जाने वाले हैं बाय मेट्रो, ताकि मैं भी कंफर्टेबली जा सकूँ और अर्श भी जा सके। और क्योंकि मेरे को कार वगैरह में ना बहुत चक्कर आता है, मैं जा नहीं पाती, तो इसलिए हम जाएंगे बाय मेट्रो। तो फिर हम रेडी होते हैं, निकलने के टाइम बनाते हैं ब्लॉग, और फिर वहां जाके आप लोग को दिखाते हैं कि कैसा होने वाला है dinosaur park.
park
Hey guys, तो हम हो गए रेडी जाने के लिए, और अब हम लोग जा रहे हैं। तो हाँ? ये ये देखो, ये हो गया अर्श रेडी, इधर मम्मी भी रेडी और यहाँ मैं भी रेडी, और उधर हैप्पी। आ जाओ तुम भी आ जाओ, ये हैप्पी भी रेडी, तो हम सब भी रेडी हैं। और अब हम निकल रहे हैं पार्क के लिए, वहां जाके मिलते हैं आप लोगों से। चलो,
चलो।
मेरी जुत्ती अंदर है बाहर है।
हे गाइस, तो हम पहुंच गए मेट्रो स्टेशन। मेट्रो स्टेशन जाने के बाद देखा कि ओ my God कितना सारा भीड़ है यहाँ पे। मतलब टिकट का यहाँ पे इतना ज़्यादा भीड़ होता है ना मेट्रो स्टेशन में, क्या है बोलूँ। लेकिन आज तो इतना ज़्यादा भीड़ नहीं था, बहुत ही कम था, लेकिन फिर भी टिकट के लाइन बहुत ज़्यादा लंबा लगा हुआ था। हम जब भी मेट्रो स्टेशन जाते हैं ना, मुझे यही टेंशन होती है कि कभी मिलेगी टिकट, पता नहीं। तो यहाँ पे शिव विहार में क्या है ना कि एक ही काउंटर है, जिसकी वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ज़्यादा टाइम लग जाता है टिकट लेने के लिए। और अर्श तो बहुत ज़्यादा खुश था, बहुत ज़्यादा खेल रहा था बाहर जाके, क्योंकि बहुत दिन के बाद हम उसको घुमाने के लिए लेके जा रहे। हमारे पिछले एक महीने से प्लानिंग था कि हम जाए, लेकिन जा नहीं पा रहे थे।
हे गाइस, हम पहुंच गए डायनासोर पार्क। यहाँ पर कितना
तो फाइनली दो घंटे के सॉरी
नहीं अभी खाती थी
दिखा
चालीस मिनट का ट्रैवल करते करते हम पहुंच
कुछ तेरी।
दूर है।
गए वहाँ पे जो डायनासोर पार्क। फिर हैप्पी लेके आया टिकट।
अरे रुक जा।
टिकट जो है हमें साढ़े तीन सौ का
चलो।
चले चलिए।
पड़ा। हम जो बड़े लोग हैं उनका सौ सौ रुपये का, और जो बच्चों का है वो पचास रुपये का।
वो देख कैसे भाग।
और दिन अगर आप जाएंगे तो आपको पचास रुपये ही सबका पड़ेगा, और बच्चों का जो है फ्री है पाँच साल तक। लेकिन संडे का दिन है, सबका जो है बड़े बड़े जितने लोग हैं, जितने मतलब पाँच साल के
हाँ
चार हवा।
ऊपर के हैं, उनका सबका जो है सौ रुपये टिकट होता है, और बच्चों का जो है पचास रुपये होता है। और बाकी के दिन में पचास रुपये और क्या कहते हैं वो बच्चों का फ्री।
तो गाइस वहाँ पहुँचने के बाद बहुत ही अच्छा लग रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था कोई मेला में आ गई हूँ। बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे भीड़ था, मैं सब तरफ वीडियो बना रही थी। फिर मैं हैप्पी को भी ढूंढ रही थी किधर है, टिकट देखे किधर निकल गया वो। एक्चुअली उधर गया हुआ था अर्श का ना, वो आईडी मांग रहे थे देखने के लिए, तो हम लेके गए नहीं थे। लेकिन फिर हमने टिकट वगैरह सब तो ले लिया था। उसके बाद हम चले अंदर की तरफ जा रहे थे, लेकिन फिर अंदर से जाने के टाइम यहाँ अर्श जो है उसको दिख गया वहाँ पे जो है ये कैंडी, तो वो कह रहा था मुझे कैंडी खाना है बोल के। तो हमने बोला चलो फिर ठीक है, फिर इसको कैंडी दिलाते हैं। तो मैंने फिर उसको कैंडी दिलाया, तो वो कह रहा है कि मुझे पिंक वाला नहीं चाहिए, मुझे वाइट वाला चाहिए। तो फिर ख़रीद के उसको दिया, फिर वो वहाँ पे अपनी दादी के साथ खड़े होके खा रहा था। तो लेकिन वो वहाँ खा रहा था, लेकिन मैं यहाँ पे जो है वीडियो बना रही थी, मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। साइड में मतलब सामने तो बहुत ज़्यादा धूप था, एक साइड में अच्छा सा खड़ा होने का बना हुआ है। तो गाइस आपको जब भी टाइम मिले ना, आप एक बार ज़रूर विज़िट करना डायनासोर पार्क, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। जितने भी वेस्ट मटेरियल्स होते हैं ना, उनसे बना हुआ है यहाँ पे सारी चीज़ें। तो इस आ, मतलब कार भी है जो वेस्ट है, और जो अपना स्कूटी वगैरह है वो सब भी वेस्ट है। मतलब जितना भी वेस्ट पार्ट होता है जो यूज़ नहीं करते हैं उसका उसका ही सारा चीज़ बना हुआ है। यहाँ पे अर्श ने हाथ छुड़ा के वो भाग रहा था सामने की तरफ, तो फिर हमने बोला कि मम्मी वो देखो भाग रहा है। मैं वीडियो बना रही थी हैप्पी और मैं, और मम्मी फिर गई भाग के उसको पकड़ा। तो फिर हमें डर लग गया कि ऐसे ना हाथ छूट जाए ना, तो बच्चा है, भीड़ में अगर खो गया तो हम क्या ही करेंगे, जान ही निकल जाएगी हमारी। तो फिर हम अंदर की तरफ चलने लगे, तो वहाँ पे उसको दिख गया गाड़ी, तब कह रहा कि मैं यहाँ बैठूँगा। तो हम बोल रहे थे कि नहीं, पहले हम जो है अंदर की तरफ चलते हैं, डायनासोर देखते, उसके बाद गाड़ी में बैठना। लेकिन नहीं, उसको तो बैठना था, अपना मर्जी करना है, बच्चा है ना, क्या कर सकते हैं। उसके बाद मेरा भी मन किया मैं भी कहीं बैठूँ, तो यहाँ पे वेस्ट एक था ये स्कूटर, तो हैप्पी ने बोला जा बैठ जा, तो मैं जाकर बैठ गई यहाँ पे। तो यहाँ पे जितनी चीज़ें हैं ना जो कूड़े में लोग फेंक देते हैं, मतलब जो यूज़ का नहीं होता है, वो सारी चीज़ों को इस्तेमाल करके ये पार्क बना गया है। तो दिल्ली में पहली बार ये पार्क खुला है और अभी नया ही है, ज़्यादा टाइम हुआ नहीं इसको ओपन हुआ। तो यहाँ पे जो बाइक है वो भी ख़राब है। अर्श यहाँ पे कर रहा मस्ती। मस्ती करने के बाद हम चले गए अंदर की तरफ, और मैं डायनासोर ढूंढ रही थी किधर है डायनासोर, क्योंकि हमने ना वीडियो में देखा था, तो जब से देखा ना मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और यहाँ देखिए कितना सुंदर पेड़ पौधे लगा हुआ, बिल्कुल पार्क जैसा। यहाँ अंदर आने के बाद ना एक होता ना बहुत अच्छा सा फील होता है, एक अच्छा वाइब आता है, वैसा हो रहा था। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। ठंडी ठंडी हवा थी और पार्क इतना सुंदर, इतना पेड़ उड़ लगा, तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो अर्श जो है, अर्श अपनी दादी के साथ घूम रहा था मस्ती में। यहाँ पे पता नहीं ये घोड़ा टाइप, हॉर्स टाइप कुछ बना हुआ था, तो इधर ही वो बैठ के देख रहे थे। तो मैंने हैप्पी को बोला चलो एक दो रील बना लेते जब तक छुल्लू यहाँ पे खेल रहा है मेरा बेटा।
तो फिर हमने यहाँ पे बहुत सारा रील्स भी बनाया था और मैंने Instagram में उसी दिन शेयर कर दिया था, लेकिन ब्लॉग एडिट में कर नहीं पाई थी। दर्द होने लगा था मेरा, मतलब ठंडा लग गया तो मुझे और ज़्यादा बहुत ज़्यादा खांसी होने लगी थी, तो मैं ब्लॉग एडिट कर नहीं पाई थी इसी रीज़न से।
आने के बाद बहुत ही अच्छा लग रहा था मुझे। इतना सुंदर सुंदर चीज़ बना हुआ था यहाँ पे, मतलब कि ये पानी का पूल भी था वहाँ पे और बहुत सारे डायनासोर थे।
तो फिर मैंने आज सोचा कि इसको करूँ मैंने, तो फिर मेमोरी फुल ही रहेगा मेरा, क्योंकि ये ब्लॉग जब तक अपलोड नहीं करूँगी तब तक दूसरा शूट नहीं कर पाती, मेमोरी बहुत कम है।
डायनासोर इतना आवाज़ कर रहा था। फिर यहाँ पे हैप्पी मुझे लेके गया कि देख यहाँ पे ना वो घोड़ा बना हुआ है, ये छू के देख, वो मुझे टच करा रहा था कि पेड़, ये देखो पेड़ का यहाँ पे जड़ भी है बोल के। तो मैं वहाँ पे देख रही थी क्या क्या, मतलब मुझे इतना पता चलता नहीं ये चीज़ें, तो हैप्पी जो है मुझे टच करवा के दिखाता है, क्योंकि कोई चीज़ अगर मुझे देखना हो या उसको फील करना हो तो मैं उसको टच कर लेती हूँ।
हाँ नहीं ये पेड़ वैसे ही है। साइड हो जा, पूछ उसको। अभी फुल हो रखी है।
ये ट्रेन गाड़ी में, लेकिन ट्रेन गाड़ी थी बिल्कुल फुल, लेकिन बच्चा मेरा बहुत ज़्यादा रोने लगा कि मुझे ट्रेन में बैठना है बैठना है। वहाँ पे ना बच्चों का खेलने के लिए भी बहुत अच्छा बना हुआ था, ट्रेन वगैरह, कार वगैरह, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थे जो बच्चे खेल सकते थे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे थे अंदर खेलने के लिए, तो इसीलिए जो है अर्श वहाँ पे बैठ नहीं पाया। फिर मैं जो है कंटिन्यूअसली वहाँ पे डायनासोर ढूंढ रही थी, फिर मुझे मिल गए वहाँ पे बहुत प्यारे प्यारे से मेरे फॉलोवर्स, तो उन्होंने मुझे देख लिया। उसके बाद वो आए मुझसे बात करने के लिए, मुझे बहुत खुशी हुई। वो कह रहे थे काफ़ी देर से हम आपको देख रहे थे, लेकिन हमें आपसे बात करनी थी। तो मैंने बोला कि ठीक है चलिए। फिर वो कह रहे थे कि मुझे फ़ोटो लेना है आपके साथ में, आप रेशमा जी हो ना? मैंने उनकी हाँ जी। तो फिर उन्होंने मेरे साथ फ़ोटो लिया वहाँ पर। फिर उनकी आंटी थी, उन्होंने भी कहा कि मेरा यूट्यूब चैनल है और आप मुझे थोड़ा सा ये करना। तो मैंने कहा चलो ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ना वो लोग मुझसे बातें करने लगे। तो ये सारे जितने भी थे फैमिली, वो वेस्ट बंगाल से आए हुए थे और मैं भी बंगाल साइड से हूँ, तो मैं बंगाली में बात करने लगी फिर उनसे। तो मुझे बहुत अच्छा लगा सबसे मिलकर और बहुत खुशी होती है गाइस कि जब मैं कहीं जा रही हूँ और मुझे कोई पहचान लेता है कि मैं रेशमा हूँ, तो एक होता है ना कि चलो मेरा मेहनत सफल आए कि अब मेरी पहचान आगे बढ़ रही है। तो यहाँ बहुत खुशी हो रही थी मुझे, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे पकड़ा था, कह रहे थे कि आप रेशमा जी हो ना। तो इन्होंने मेरा Instagram में भी फॉलो करते हैं और क्या कहते हैं, इन्होंने मुझे जॉ स्टॉक में भी देखा था, तो इसीलिए उनका बहुत मन था कि मेरे साथ फ़ोटो ले, तो मुझे बहुत खुशी हुई ये देखकर। फिर सब एक के बाद तो सबने मिलकर एक एक फ़ोटो लिया मेरे साथ, उसके बाद वीडियोस बनाए मेरे साथ, उसके बाद फिर उन्होंने चले गए थे। लेकिन फिर हुई हमारी, उसके बाद उन्होंने बताया कि वो कहाँ से है, फिर मैंने बताया कि मैं कहाँ से हूँ, फिर मैंने बताया कि बंगाल में सिर्फ मेरी अभी मम्मी रहती है। फिर उन्होंने पूछा फैमिली में कौन कौन हो, मैंने फिर बताया। तो गाइस यहाँ पे सब जो है जितने मेरे फॉलोअर्स थे, तो काफ़ी सारे फॉलोअर्स मुझे पार्क में मिले थे और सब मुझे पहचान भी रहे थे, मुझे बहुत खुशी हो रही थी। यहाँ पे सभी मुझसे बातें कर रहे थे, बता रहे थे कि हम आपको फॉलो करते हैं, हम आपको
जो है मैंने आपका ब्लॉग देखा है, उसके बाद फिर जो स्टॉक में देखा है तो मुझे बहुत खुशी हुई। और जब मैं बाहर की तरफ आ रही थी ना तो फिर मुझे दो तीन फैमिली दिख गए थे, उन उन लोगों ने भी मुझे पकड़ लिया था। वो कह रहे थे कि आप रेशमा जी हो ना, हम बहुत देर से वेट कर रहे थे कि आप आए तो आपके साथ हम फ़ोटो लेंगे। तो वहाँ भी बहुत सारे लोगों ने मेरे साथ फ़ोटो लिया था, तो ज़्यादा मैं शूट नहीं कर पाई थी, लेकिन फिर भी जितना मैंने शूट किया ना वो मैं दिखाऊंगी। आगे है वो वीडियो कि फिर कितने लोगों ने मुझे पकड़ा था। फिर रास्ते में भी आ रही थी तब भी वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने मुझे पकड़ा था। तो उस दिन जो है मैंने बहुत सारा मैंने फ़ोटो दिया और मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा था। मैं सच्ची बोलूँ तो इतने साल की मेहनत है, मतलब अगर आप मेरा यूट्यूब चैनल का बायो खोल के देखें तो आपको दिखेगा कि मैं सात साल पहले मैंने ये यूट्यूब चैनल खोला था, लेकिन सात सालों से मैं मेहनत नहीं कर रही थी। मैं झूठ क्यों बोलूँ, मैं चार साल से मेहनत कर रही हूँ, जब लॉकडाउन हुआ था तब से। तो चार सालों में इतना कुछ मैंने कमाया है, मतलब इज्जत ही अभी तक कमाई है और कुछ भी नहीं। पहला पेमेंट जो है वो नेक्स्ट मंथ आ जाएगा शायद, मेरा होप कर रही हूँ मैं। आप लोग बस साथ देते रहो अच्छे से। तो गाइस चलते हैं फिर ये पार्क की तरफ। पार्क में अंदर जाने के बाद मैं यहाँ पे डायनासोर ढूंढ रही थी। बहुत ही अच्छा यहाँ का लोकेशन है, बहुत ही प्यारा है। अगर आप लोग जाओ तो बहुत मज़ा आने वाला। हमें मिल गया था डायनासोर। यहाँ पे सभी जो है फ़ोटो वगैरह ले रहे थे और पेड़ में ना एक कार को लटका रखा था, वो भी मैं दिखाऊंगी, बहुत ही फनी सा है, मुझे बहुत मज़ा आ रहा था। और जब यहाँ पे हम गए ना, डायनासोर बहुत चीख रहा था, इतना ज़्यादा आवाज़ आ रहा था। और ये देखिए कार कैसे, ये भी वेस्ट मटेरियल है। तो यहाँ पे जो है ये कार को ना पेड़ में लगा रखा, लटका रखा है। और यहाँ पे सारे बड़े बच्चे सब अंदर घुस रहे और बैठ रहे। तो अर्श ने बोला कि मैं भी जाऊंगा, तो हमने बोला ठीक है जाओ। तो अर्श और मम्मी चले गए थे ऊपर कार के और वहाँ जाके वो बैठ गए थे। तो हम उससे कह रहे थे कि अब वो आएंगे तो हम उसका फ़ोटो लेंगे। कर रही हूँ ना, मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रहा, पता नहीं क्यों मेरी नींद नहीं पूरी हुई आज, मैं जल्दी उठ गई थी सोकर इसलिए।
वो दोनों कहाँ गए? और कैसे आप? आजा।
तो फिर भी मुझे ये ब्लॉग आज तो अपलोड करना है तो मैं ये करती हूँ। तो गाइस यहाँ पे फिर अंदर की तरफ हम और जा रहे थे। मैं हैप्पी को कह रही थी चलो रील्स बनाते, क्योंकि लोकेशन इतना प्यारा लग रहा था और यहाँ पे स्लाइडर का भी बहुत सारा ऑप्शन था। तो बहुत सारे बच्चे बड़े सभी यहाँ पे स्लाइड कर रहे थे। मुझे भी बहुत मज़ा आया यहाँ पे जाकर, लेकिन मैंने स्लाइड किया नहीं क्योंकि विज़न प्रॉब्लम है तो चोट वगैरह ना लग जाए वो डर लग रहा था। तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे स्लाइड कर रहे थे। फिर हैप्पी भी अर्श को लेके गया, जाने के बाद वहाँ पे स्लाइडर वगैरह किया, लेकिन छुल्लू एक बार को लेकर खो गया था, वो इधर उधर भाग गया था। हम फिर उसको ढूंढने लगे तो बहुत ज़्यादा मैं डर गई थी कि अर्श कहाँ चला गया है। लेकिन फिर यहाँ पे हम रील्स वगैरह बनाने लगे और बहुत सारे डायनासोर थे गाइस। डायनासोर भी जितना भी है ना सारे वेस्ट मटेरियल से बना हुआ है। यहाँ पे जितने भी चीज़ें सारे वेस्ट मटेरियल से है, तो इसे सिंपली डायनासोर पार्क कहते हैं हम।
आप मेट्रो से जाएंगे तो आपको वो मेट्रो स्टेशन में उतर के वॉकिंग डिस्टेंस पे मिलेगा। अगर आप लोग को विज़िट करना है तो आप लोग बताना, मैं डिटेल्स बता दूंगी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी यहाँ पे जितनी भी डायनासोर थे ना, उन सब का डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ था कि जो डायनासोर यहाँ पे उन्होंने बनाया है वो कौन था, उसका नाम क्या था या फिर उसका एज कितना, मतलब फुल डिटेल्स वहाँ सामने लिख कर उन्होंने लगाया था। उसके बाद फिर यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ हमने कैप्चर करे और मोंकी भी यहाँ पे लटका हुआ था, वो भी वेस्ट मटेरियल से था मोंकी। हैप्पी कह रहा था सामने जाके खड़ी हो जा और हम वहाँ पे फ़ोटो लेंगे मोंकी के साथ में, देखते कि कौन है, कौन पहचानेंगे कि वो अर्श है कि तुम हो, कौन है। तो हम बहुत मस्ती कर रहे थे, मतलब बहुत मज़ा आया वहाँ जाने के बाद। एक ये भी था, ये पता नहीं क्या इसको कह रहे थे, मैं नाम ही भूल गई, लेकिन अच्छा लगा। सब फ़ोटो ले रहे थे यहाँ भी खड़े हो के और वीडियोस बना रहे थे, लेकिन मुझे तो बहुत चढ़ा था रील्स का। मैं कह रही थी कि मुझे रील्स बना के दो, रील्स बना के दो, मुझे रील्स बनाने हैं, क्योंकि यहाँ पे लोकेशन मुझे इतना अच्छा लग रहा था तो मैं क्या ही करती गाइस। तो बहुत सारे लोग थे, बहुत। संडे का दिन था, संडे बहुत ज़्यादा भीड़ था, और दिन आएंगे तो आपको कम भीड़ मिलेगा। तो हम भी संडे के दिन ही चले गए थे। पहले सोचा था कि कोई और दिन जाएंगे, टिकट में भी कम पड़ेगा और फिर ज़्यादा भीड़ भी नहीं होगा, तो रील्स वगैरह बना पाएंगे। लेकिन फिर बोला कि नहीं, हम संडे के दिन जाएंगे, क्योंकि मेरा छुट्टी जो है वो संडे का दिन है और दिन मुझे छुट्टी नहीं मिलता है, तो हम संडे के दिन ही पहुंच गए थे। यहाँ पे हैप्पी कह रहा था पेड़ में देखो क्या बैठा है, तो यहाँ बैठा था मोंकी।
बोलूँगी क्योंकि मैं कह रही थी वो मोंकी नहीं, वो तुम ही वहाँ पे बैठे हुए हो, <laughs> लेकिन कोई नहीं। उसके बाद गाइस यहाँ पे ना ये देखिए, ये भी वेस्ट मटेरियल, ये जितना टायर है ना इनका बना हुआ रास्ता पहाड़ टाइप, आप ऊपर जाओगे ऊपर के तरफ भी ना एक बड़ा सा डायनासोर है। तो हैप्पी कह रहा था चलो ऊपर चलते, जाकर वहाँ पे वीडियो बनाते। तो अर्श जो है सबसे पहले भाग गया ऊपर, वो देखो आगे आगे कैसे गया हुआ है, बिना किसी का हेल्प का वो चला गया ऊपर और हैप्पी उसका वीडियो बना रहा था। फिर हैप्पी जो है मुझे लेकर ऊपर गया कि चल तुम तो कहीं जा ही नहीं रहे हो, आए हो घूमने के लिए, तो कहाँ चढ़ो चढ़ो, घूमो फिरो मस्ती करो। लेकिन मुझे लगता है डर, क्योंकि विजन प्रॉब्लम है, दिखता नहीं, पैर पिछल गई तो मैं क्या ही करूँगी, तो मैं बिल्कुल नहीं चाहती मेरे वजह से किसी को परेशानी हो। तो यहाँ पे देखिए एक और डायनासोर, बहुत बड़ा सा, इसका पूंछ बहुत बड़ा था। <laughs> तो यहाँ पे सभी फ़ोटो लेते थे और ये बहुत ज़्यादा चीख भी रहा था, हो, हो कर रहा था, मुझे इतना डर लग रहा था। मैं कह रही थी ये उठ ही ना जाए, बस ये अभी जिंदा ना हो जाए, मुझे पकड़ ना ले, हमें तो डर ही लग रहा था। लेकिन अर्श जो है ना वाई गॉड बिल्कुल भी नहीं डरा, उसको तो डर नाम का कोई चीज़ ही नहीं उसकी ज़िंदगी में, ऐसा लगता है डरता ही नहीं लड़का बिल्कुल भी कोई चीज़ सही है। देखो ऊपर की तरफ बना हुआ है, यहाँ एक डायनासोर खड़ा कर रखा है और चढ़ने उतरने के लिए भी ना टायर टाइप बना हुआ, बिल्कुल टायर वगैरह लगा हुआ है। तो अच्छा लगा यहाँ चढ़ने के बाद, लेकिन मुझे हो रहा था बहुत ज़्यादा लेट, लेकिन इनको करना था स्लाइडर, तो फिर से स्लाइडर में आ गया, लेकिन ये ज़्यादा वर्क नहीं कर रहा था, मतलब ज़्यादा प्लेन नहीं था। यहीं पे जो है ना अर्श खो गया था गाइस, मैं क्या ही बोलूँ।
मतलब हैप्पी उसको लेके गया ऊपर, ऊपर से ना वहाँ पे अर्श को छोड़ दिया <laughs> क्योंकि वो दो लोग एक साथ नहीं आ पाए थे और भी बच्चे थे। तो हैप्पी ने बोला कि पहले हम तो सामने खड़े हैं, तो वो कह रहा था कि तुम लोग नीचे खड़े ना, मैं उसको लेके जा रहा हूँ। मैं ठीक है। तो मैं यहाँ पे सामने खड़ी थी, मम्मी भी खड़ी थी, लेकिन अर्श जो है ना कब नीचे आया और निकल के साइड से निकल के वो चला गया, हमें पता भी नहीं चला। और जब हैप्पी नीचे की तरफ आया ना और छुल्लू हमें मिला नहीं, इतना हम डर गए ना, हम क्या ही बोले। मैं तो लग रहा कि मैं अब भी मर जाऊंगी, मुझे इतना डर लगा ना, वो मिल ही नहीं रहा था अर्श बिल्कुल भी। हम यहाँ पे खड़े, मम्मी भी देखो बिल्कुल सामने खड़े, लेकिन वो कब निकल के चला गया हमें बिल्कुल पता ही नहीं चला गाइस। और उसके बाद हम उसको ढूंढने लगे बहुत बुरी तरीके से, इतना ज़्यादा डर लग गया था ना हमें क्या ही बोले। उसके बाद फिर वो रोने लगा कि उसको करना है, जाना है फिर से, तो फिर से उसको चढ़ाया और मम्मी बिल्कुल सामने की तरफ खड़ी हुई जाके उसके बाद पकड़ लिया। नज़र बिल्कुल हमने हटाया ही नहीं, नहीं तो फिर उधर उधर भाग जाता वो। सो गाइस आज का वीडियो यहीं तक। ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना। मिलता है अगले ब्लॉग में, बाय।